अस्सलाम वालेकुम IMC real estate consultant and builder के प्लेटफॉर्म से मैं हूं नबीला अरशद। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज का मेरा टॉपिक इंतहाई यूनिक और इन्फॉर्मेटिव है। उसकी वजह ये है कि बहरिया में property बाय करते हुए सेलर या बायर उनको बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज नहीं होता है और उनको सबसे बड़ी बात ट्रांसफ़र के प्रोसीजर के बारे में पता नहीं होता। सो, इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी आपको। So stay tune, stay connected. Viewers, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब आप एक property बाय करने का सोचते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए, ये चीज़ आपके नॉलेज में होनी चाहिए कि जो property आप बाय कर रहे हैं वो जो एरिया है वो एलडीए से अप्रूव्ड है या नॉन अप्रूव्ड है। देन अगर आप कॉर्नर का plot बाय कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ आपके नॉलेज में होनी चाहिए, ये आपको चीज़ पहले कंफर्म करनी है कि उस plot के कॉर्नर के चार्जेस पेड हैं, उस plot के एक्स्ट्रा लैंड के चार्जेस पेड हैं, मेन बुलेवार्ड के चार्जेस होते हैं वो पेड हैं, या फेसिंग एरिया के चार्जेस पेड हैं, या उस plot के पोजेशन या यूटिलिटी चार्जेस वो क्लियर हैं या नहीं है। अगर ये चार्जेस क्लियर नहीं होंगे तो ट्रांसफ़र के टाइम आपको बहुत सारे इश्यूज होंगे। आपको पहले ये चार्जेस क्लियर करवाने पड़ेंगे, देन आपके नाम पर वो property transfer हो सकती है, अदरवाइज नहीं हो सकती है। सो व्यूवर्स, ये वो वाली बातें हैं जो आपको property बाय करते हुए पहले आपको सारी इन्फॉर्मेशन लेनी है, इन चीज़ों पे पहले आपने डिटेल्स में हर चीज़ पूछनी है, ठीक है। देन अगर आप एक plot पसंद कर लेते हैं तो सबसे पहले आपका टोकन होगा, और टोकन की दो सिचुएशन होती है, एक कंफर्म टोकन होता है, एक कंडीशनल टोकन होता है। कंडीशनल टोकन आपका वापस हो जाता है, कंफर्म टोकन आपका कभी भी वापस नहीं होगा। और कंडीशनल टोकन वो होता है जब सेलर और बायर में प्राइस को लेकर अभी बार्गेनिंग चल रही है, अभी उन दोनों के दरमियान प्राइस कोई कंफर्म डिसाइड नहीं हुई है, ठीक है। जब प्राइस डिसाइड हो जाती है देन आपका जो टोकन है वो कंफर्म होता है, ठीक है। और अगर सेलर मुकर जाता है कि मैंने अपनी property बाय नहीं करनी है तो उसको डबल अमाउंट वापस करनी पड़ेगी। और अगर बायर मुकर जाता है कि मैंने property नहीं बाय करनी है तो उसने जो टोकन किया है उसकी वो अमाउंट वापस कभी भी नहीं होगी, ठीक है। अब आपका एक टोकन हो जाता है, देन आपने जो property बाय करनी है उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपने बहरिया हेड ऑफिस से वो क्लियर करवानी है, ठीक है। अगर आप ओवरसीज़ क्लाइंट हैं तो आप बहरिया की हेल्पलाइन zero eight double zero double zero one double zero पर कॉल करके भी अपने डॉक्यूमेंट्स क्लियर करवा सकते हैं। उसके बाद अगर आपकी अमाउंट को अभी टाइम है, आपको अभी टाइम चाहिए एक मंथ का कि अभी आपकी अमाउंट कहीं से आनी है या अभी आपकी अमाउंट जो है वो कंप्लीट नहीं है, तो इस सूरत में आपका बयाना होगा। बयाना स्टाम्प पेपर पे होगा जिसकी अमाउंट मैक्सिमम बारह सौ रुपये है।
और उस बयाने में वन थर्ड डिसाइड होगा, जो मतलब कि रूल्स है बहरिया का, बयाने में डिसाइड होता है। लेकिन ये भी हो सकता है जो सेलर और बायर में जिस अमाउंट पे वो एग्री हो जाए वो भी बयाने में हो जाएगा। और बयाने का जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो फोर टू फाइव वीक होता है। इसी दौरान आपने जो property है उसके सारे टैक्सेस पे करने हैं, आपने एनडीसी के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। तो सबसे पहले फिर आपने अगर आपकी वो property एलडीए से अप्रूव्ड है तो आपने उसके टैक्स पे करने हैं, जिसमें एडवांस इनकम टैक्स आ जाएगा, TMA fee, CVT charges, stamp duty charges, ये सारे टैक्सेस आपने स्टेप बाय स्टेप आपने सारे टैक्सेस पेड करने हैं। अगर नॉन अप्रूव्ड हैं तो आपने उसमें एडवांस इनकम टैक्स और ट्रांसफ़र फ़ी के चार्जेस जो होंगे वो आपने पे करने हैं। देन इसके बाद आपने एनडीसी के लिए अप्लाई कर देना है नो डिमांड सर्टिफिकेट के लिए। उसका time duration ten to fifteen days होता है, ठीक है। टेन टू फिफ्टीन डेज़ के बाद वो एप्लीकेशन आपकी एक्सपायर हो जाती है। इन्हीं डेज़ के दौरान आपने ये सारे काम अपने कंप्लीट करने हैं, ठीक है। जैसे ही आप एनडीसी के लिए अप्लाई कर देंगे, आफ्टर फोर डेज़ आपकी जो property है वो आपके नाम पर ट्रांसफ़र हो जाएगी। ये थी सिंपल property, मतलब एक plot के जो ट्रांसफ़र का प्रोसीजर होता है, ये मैंने आपको वो स्टेप बाय स्टेप बताया है। अगर आप अपार्टमेंट, शॉप या विलास या आप घर बाय करें तो उसका थोड़ा सा डीपली है प्रोसीजर। आपको बयाने के बाद आपने बिल्डिंग एनओसी के लिए अप्लाई करना है, जिसका time duration ten to fifteen days है, ठीक है। फिर आपने एक्साइज एनओसी के लिए अप्लाई करना है, देन आपने बिलिंग एनओसी के लिए अप्लाई करना है। आपको उस शॉप के, घर के, अपार्टमेंट के सारे बिल्स क्लियर करवाने हैं, ठीक है। देन आपने एनडीसी के लिए अप्लाई करना है और आफ्टर फोर डेज आपकी शॉप, आपका घर, आपका अपार्टमेंट आपके नाम पर ट्रांसफ़र हो जाएगा। सो व्यूवर्स, ये मैंने जो आ, कुछ ऐसी बातें बताई हैं जो आपके नॉलेज में होनी चाहिए। मैंने आपको ट्रांसफ़र के प्रोसीजर के बारे में बताया ताकि आपकी कोई भी कंफ्यूजन है इससे रिलेटेड वो आपकी दूर कर सकूं। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो नबीला अरशद को इजाज़त दें, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ दोबारा। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।